हेलो दोस्तों, आज मैं आपको सिखाऊंगा HAIR SPA कैसे करते हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है, आप इसको पूरी देखना तभी आपको प्रॉपर नॉलेज मिलेगी, प्रॉपर पता चलेगा। तो हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले स्पा करने से पहले हमने बालों को शैम्पू करना है। शैम्पू आपने वो वाला करना है जिससे कि सारा बालों का तेल निकल जाए अच्छे तरीके से। फिर हमने बालों के तीन सेक्शन करने हैं। नेप एरिया से हमने स्टार्ट करना है अकॉर्डिंग टू हेयर, जैसे आपका क्लाइंट का बाल है उसी हिसाब से हाँ आपने जो क्रीम बाथ है वो यूज़ करना है। मैं इनके बालों में कर रहा हूँ रिपेयरिंग क्रीम बाथ, because इनके बाल थोड़े से ड्राई थे और जिसकी वजह से इनके बाल टूट रहे थे, इसलिए इन्होंने HAIR SPA करवाया है, because इनके बाल बहुत ज़्यादा थिन हो रहे थे। तो ये मेरे पास आए कि मैंने HAIR SPA कराना है, तो मैंने इनका पहले टेक्सचर चेक किया कि बाल कैसे हैं। बाल पतले थे बट बाल थोड़ा सा ड्राई था because ये कलर लगाते हैं। तो मैंने चूज़ किया रिपेयरिंग क्रीम बाथ, because उससे क्या होगा कि बालों का जितना भी ड्राइनेस है वो सारा ठीक हो जाएगा, बाल इनका रिपेयरिंग होना, रिपेयर होना शुरू हो जाएगा, इनका क्यूटिकल ठीक हो जाएगा, जो क्यूटिकल ओपन है वो ठीक हो जाएंगे, बंद होना शुरू हो जाएंगे, जिससे बालों का टूटना रुक जाएगा। तो मैंने कैसे यूज़ करना है, इसको कैसे करना है, सेक्शन बाय सेक्शन जैसे मैं दिखा रहा हूँ। ये देखिए, रूट्स को छोड़ के ही आपने HAIR SPA लगाना है। रूट्स को कम से कम एक इंच तक आपने छोड़ना है और उसको बाकी लेंथ के ऊपर आपने section by section hair spa cream apply करनी है। रूट्स पे आपने नहीं लगाना, because roots पे अगर प्रॉब्लम हो, अगर रूट्स ड्राई हो या डैंड्रफ हो या थिन हो, तो उसके लिए कॉन्सेंट्रेट अलग से आते हैं, तो वो हमने क्रीम के अंदर यूज़ करने होते हैं। वन स्कूप क्रीम का लेना होता है, एक कॉन्सेंट्रेट लेना होता है, जिसको मिक्स करके हमने पहले स्कैल्प पे लगाना होता है। अगर बालों की जो स्कैल्प है, अगर स्कैल्प के अंदर थोड़ी प्रॉब्लम है तो, अदरवाइज़ कोई ज़रूरत नहीं होती, आप सीधा स्पा क्रीम लगा सकते हैं। तो इनके स्कैल्प पे मैंने चेक किया था, कोई दिक्कत नहीं थी, कोई प्रॉब्लम नहीं थी, स्कैल्प बड़ी क्लीन, इसीलिए मैंने इनको सिर्फ क्रीम बाथ लगाया है इनके बालों को, ताकि इनके बालों में स्ट्रेंथ आ जाए, आ जाए, because बहुत ज़्यादा ख़राब बाल नहीं था। कलर लग करते हैं ये, रेगुलर कलर करते हैं, बट इतना प्री लाइट नहीं करवाया इन्होंने, रिबॉन्डिंग नहीं करवाया। अगर रिबॉन्डिंग कराया होता तो इनका जो बाउंड है, हाइड्रोजन बॉन्ड है, वो डैमेज होता। बट मैंने इनका बालों की स्ट्रेंथ चेक की थी, बाल ठीक, ठीक था, बहुत ज़्यादा डैम नहीं, डैमेज नहीं था, बट ड्राई था, बाल टूट रहा था, बाल दो मुँहे थे, जिसकी वजह से मैंने, मैंने इनके बालों पे ये वाला मास्क लगाया है लॉरियल का।
स्पा क्या करता है बेसिकली, ये क्या करता है, जो बालों के इंटरनल बाउंड होते हैं उसको ये दोबारा से ठीक कर देता है। जैसे भी बाल हम केमिकल ट्रीटेड होते हैं हमारे बाल, तो जो भी हम वर्क करते हैं वो सेकंड लेयर पे होता है और जितने भी बाउंड होते हैं, जो हमारा हाइड्रोजन है, सल्फर है, सेलेटाइन है, वो तीनों बाउंड कहाँ पे होते हैं, सेकंड लेयर पे। तो जो भी हम काम करते हैं वो सेकंड लेयर पे करते हैं। तो जब हमारी सेकंड लेयर डैमेज हो जाती है या ड्राई हो जाती है तो हमारा बाल क्या होता है, बालों का बालों का टेक्सचर ख़राब हो जाता है, बाल फ्रीजी होना, टूटना शुरू हो जाता है, जिसको बचाने के लिए हम HAIR SPA करते हैं। जब पूरे बालों पे अच्छे तरीके से स्पा क्रीम अप्लाई हो जाए, देन आपने क्लाइंट को रिलैक्सिंग मसाज देनी है। रिलैक्सिंग मसाज देनी है आपने कम से कम पाँच से दस मिनट, ताकि उनका जो स्कैल्प है वो भी नरिशमेंट हो, नरिश हो थोड़ा सा। तो आपने क्लाइंट को अच्छे से मसाज देनी है और उसके बाद जब मसाज पूरे हो जाए, देन आपने क्लाइंट के बालों को आपने देनी है स्टीम। पाँच से सात मिनट आपने स्टीम देनी है बालों को और जब स्टीम हो जाए, थोड़े बाल ठंडे हो जाएं, फिर आपने बालों को अच्छे से रिंस करना है। अब आपने बालों को शैम्पू नहीं करना, ओनली रिंस करना है। जब रिंस हो गया तो फिर आपने बालों को हल्का टावल टावल ड्राई करके फिर आपने ड्रायर करना है। बट ड्रायर आपने गर्म हीट पे, प्रॉपर हीट पे नहीं करना।
आई होप कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे चैनल, मेरी वीडियो को लाइक करें और मुझे कमेंट ज़रूर करें कि आपको ये वीडियो कैसे लगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तक के लिए अपना ध्यान रखिए। बाय बाय, नमस्कार।